हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? मैं हूं एस्ट्रोलॉजर मनीषा कौशिक और आपसे बात करूंगी कि आज कैसा रहेगा आपका दिन। आज है 19 नवंबर 2022 और दिन है शनिवार। आज कृष्ण पक्ष दशमी तिथि रहेगी सुबह के दस बजकर छब्बीस मिनट तक, उसके बाद एकादशी तिथि का प्रारंभ होगा। बात करें राहु काल की तो सुबह नौ बज के पच्चीस मिनट से लेकर सुबह के दस बजकर पैंतालीस मिनट तक राहु काल का समय है। आज के लिए शुभ समय जिसमें कोई ज़रूरी काम कर सकते हैं तो वो रहेगा सुबह आठ बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह के नौ बज के तीस मिनट तक। एक अशुभ समय भी है, यूजुअली हम इसे यमगंधम काल कहते हैं, जिसके बीच कोई ज़रूरी काम करने से बचना चाहिए। कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है तो इस समय के दौरान अवॉइड करना चाहिए, तो वो रहेगा दोपहर के एक बज के पच्चीस मिनट से लेकर दोपहर के दो बजकर पैंतालीस मिनट तक। अब बात करेंगे आज के राशिफल की और हमेशा की तरह शुरुआत करेंगे सबसे पहले एरीज यानी कि मेष राशि। आर्थिक स्थिति मजबूत होने की संभावना नजर आती है। अपने फिजूल कामों में पैसा बर्बाद करने से आपको बचना चाहिए। परिवार के सदस्य की कामयाबी आपके आप जो है उन पर गर्व महसूस करेंगे। उसके साथ साथ शाम को पार्टनर के साथ कहीं ना कहीं घूमने जाने का प्रोग्राम भी बन सकता है आज। आज आपके लिए शुभ अंक रहेगा 22 और शुभ रंग रहेगा इलेक्ट्रिक ग्रे। टॉरस यानी वृष राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि एक्सरसाइज करने से आप जो आपकी जो फिजिकल आपकी प्रॉब्लम्स चल रही थी वो दूर होनी शुरू होंगी। घर पर तनाव की स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं, अपनी पेशेंस को बनाकर रखें। ऑफिस में आपका मन लगेगा और आप एंजॉय भी करेंगे अपने नए रोल को। अचानक दूसरे शहर यात्रा करनी पड़ सकती है, लेकिन ओवरऑल रिजल्ट जो है वो आपके फेवर में रहेगा। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 11 और शुभ रंग रहेगा रेड। जेमिनाई यानी मिथुन राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि आर्थिक समस्याएं दूर होती हुई नजर आती हैं, जिससे आपको राहत भी मिलेगी। कड़ी मेहनत का फल जो है वो आपको फिटनेस के तौर पर ज़रूर मिलेगा। अच्छी सेहत आप एंजॉय कर पाएंगे। कोई आकर्षक डील आपके लिए जो है वो आपके हाथ से जा सकती है अगर आप बहुत ज़्यादा सावधानियां आपने नहीं बरती बरती तो। घर के लिए कुछ नया सामान खरीदने के भी चांसेस नज़र आते हैं। पार्टनर का खराब मूड ठीक करने की आपको खुद कोशिश करनी चाहिए। आपके लिए आज शुभ अंक रहेगा 7 और शुभ रंग रहेगा पिंक। कैंसर यानी कर्क राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि हेल्थ के प्रति लापरवाह लापरवाही जो है वो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। विरासत अगर कहीं से जो है वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का जो है वो अभी डाइवर्जन चल रहा था, जो आप कहीं ना कहीं बांटने वाली स्थितियां जो है वो चल रही थी, तो आपको धन संपत्ति मिलने की संभावना जो है बनते हुए नजर आ रही है। Business ट्रिप पर बाहर जाने के चांसेस भी काफ़ी स्ट्रांग नज़र आते हैं आज। स्टूडेंट्स के लिए समय जो है वो अच्छा है, आप अपनी परफॉर्मेंस से अच्छे रिजल्ट्स और अपनी सेटिस्फैक्शन के अकॉर्डिंगली रिजल्ट्स जो है वो पा सकेंगे। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 18 और शुभ रंग रहेगा लेमन।
लियो यानी सिंह राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि आमदनी के अन्य स्रोत जो है तलाशने की अब आपको कोशिश करनी चाहिए। कोई ना कोई हॉबी हो या साइड इनकम हो, अब आपको कुछ ना कुछ मेहनत एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत रहेगी। अच्छी नौकरी का अवसर हाथ से निकल सकता है अगर आपने बहुत ज़्यादा नेगोशिएशन की तो। कोई मित्र आपको किसी पार्टी के लिए, किसी फंक्शन के लिए भी आज आमंत्रित कर सकता है और आपको ज़रूर जाना चाहिए। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 11 और शुभ रंग रहेगा डीप स्काई ब्लू। वर्गो यानी कन्या राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि आर्थिक स्थिति मजबूत होने की संभावना नजर आ रही है। कार्य क्षेत्र पर कोई भी जो चीजें जो सही नहीं चल रही थी, अब आपको उसे कंट्रोल में लाने के लिए मेहनत खुद करनी होगी। बड़ों की सलाह आपके लिए काफी जो है वो फायदेमंद रह सकती है। यात्रा में किसी कारणवश देरी होने की भी संभावना नजर आती है। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 15 और शुभ रंग रहेगा क्रीम। लिब्रा यानी तुला राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि Business फ्रंट पे अच्छा फायदा होने की उम्मीद नजर आ रही है आज। परिवार के साथ कहीं ना कहीं वाद विवाद अब जो है वो आपकी समझदारी से दूर होगा। स्टूडेंट्स को पढ़ाई में और करियर के लिए अच्छे अच्छा आपको मोटिवेट करना चाहिए और मोटिवेटेड खुद भी रहना चाहिए, क्योंकि अच्छी अपॉर्चुनिटीज आने के भी योग बन रहे हैं। पार्टनर के साथ कहीं बाहर जाने की प्लानिंग बिगड़ सकती है, तो इसलिए मेकअप कैसे करना है, उस चीज़ को कैसे संभालना है, आज आपको खास ध्यान देने की ज़रूरत रहेगी। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 8 और शुभ रंग रहेगा येलो। स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि अतिरिक्त खर्चों पर लगाम लगाने का प्रयास आपको खुद करने की ज़रूरत होगी। ज़रूरी कामों के लिए कोई ना कोई जो है वो आपको समस्या ज़रूर आ सकती है, लेकिन समय पर पूरी करना, पूरा करना उन्हें ज़रूरी होगा और इसके लिए मेहनत आपको खुद करने की ज़रूरत है आज। परिवार के किसी युवा सदस्य में आपसे कुछ डिमांड कर सकते हैं, अगर आप उनकी डिमांड्स पूरी कर सकते हैं तो आपको ज़रूर करनी चाहिए, नहीं तो समझाना कैसे है, प्यार से ही समझाने की कोशिश करनी होगी। प्रॉपर्टी विवाद आज जो है वो कहीं ना कहीं अगर आप उन्हें बाहर ही सुलझा लेते हैं तो आपके लिए बेहतर होगा। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 17 और शुभ रंग रहेगा लैवेंडर। सैजिटेरियस यानी धनु राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि घर पर घर पर किसी गलत फहमी का आप शिकार हो सकते हैं, तो इसलिए अपनी सूझबूझ से ही चीज़ों को हैंडल करें। सेविंग्स के कारण आपकी फाइनेंशियल स्थिति जो है उसमें तो कोई प्रॉब्लम कम से कम नहीं नजर आएगी। कुछ खर्चा करना चाहते हैं, कुछ लेना चाहते हैं तो वो भी मुमकिन होगा। अपने पार्टनर के साथ समय बिताने का के लिए जो है वो आपको कुछ समय थोड़ा निकालना चाहिए और कोशिश कीजिए कि जितना भी समय निकालें वो कम से कम क्वालिटी टाइम हो। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 2 और शुभ रंग रहेगा रेड। केप्रिकॉन यानी मकर राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि किसी कारणवश आपको आपके आपको हेल्थ संबंधित चिंताएं जो है वो आज परेशान कर सकती हैं। अपनी सेहत का खास ध्यान देकर चलें। घर के लिए कोई लग्जरी आइटम भी खरीदी जा सकती है। Business को एक्सपैंड करने के लिए दिन अच्छा है। अगर आप कहीं घूमने जाना चाहते हैं तो आपके लिए समय जो है वो अच्छा नजर आ रहा है। आपको ट्रैवल ट्रिप जो है वो ज़रूर प्लान करना चाहिए। और आपके लिए शुभ अंक रहेगा आज 7 और शुभ रंग रहेगा मरून।
एक्वेरियस यानी कुंभ राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि अगर आप कोई ज्वेलरी खरीदना चाहते हैं, कोई महंगी चीज़, कोई लग्जरी आइटम खरीदना चाहते हैं तो आज थोड़ी सी सावधानी बरतें। पूरी चीज़ के बारे में रिसर्च करने के बाद ही आपको अब ये खरीदारी करनी चाहिए। घर पर ओवरऑल शांति और सुकून का अनुभव आपको मिलेगा। आ, कहीं पास्ट रिलेशनशिप में थे तो उनकी भी अब वापस एंट्री हो सकती है और जो लोग सिंगल हैं उनके लिए एक अच्छे लाइक माइंडेड शख्स के साथ मुलाकात भी नजर आती है। आपके लिए शुभ अंक रहेगा 11 और शुभ रंग रहेगा स्काई ब्लू। अब बात करेंगे आखिरी राशि पाइसेस यानी कि मीन की। घरेलू उपाय से जिन लोगों की सेहत ठीक नहीं चल रही थी ना, उन्हें भी अब लाभ मिलना शुरू होगा। तो सेहत के प्रति आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी चाहिए। छोटी मोटी चीज़ है तो कम से कम मम्मी से या दादी से घरेलू नुस्खा ज़रूर लें, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। ऑफिस में सीनियर्स आपकी आइडियाज़ को जो है वो पसंद करेंगे। किसी नई नया काम भी आपको कोई सौंपा जा सकता है। आपकी लव लाइफ की शुरुआत भी आज से हो सकती है। आप जो लोग तनाव की स्थितियों में चल रहे थे उनमें से कहीं ना कहीं आपको बाहर निकलने के लिए आपको मेहनत खुद करनी होगी, पर आप सफल भी ज़रूर होंगे। आपके लिए शुभ अंक रहेगा पाँच और शुभ रंग रहेगा लाइट ग्रीन।